लगातार पिछले कुछ समय से किसानों की ओर से ये शिकायत की जा रही थी कि इस बार मानसून के दौरान बारिश बहुत ज़्यादा कम हुई है और जानकार इस बात की आशंका भी जाहिर कर रहे थे कि इस बार बारिश कम होने की वजह से हमें फसलों के जो दाम हैं उसमें कुछ हद तक बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। लेकिन इस बार जब सितंबर का महीना शुरू हुआ तो सितंबर के महीने में कंपेरेटिवली थोड़ी ज़्यादा बारिश देखने को मिली। इसी वजह से ये माना जा रहा है कि इस बार थोड़ी राहत देखने को मिल सकती है। तो आज इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे कि सितंबर के महीने में जो बारिश हुई है उस बारिश से किसानों को कितनी ज़्यादा सहायता मिलेगी, किसानों को कितनी मदद मिलेगी और इससे हमारे देश पर जो महंगाई की जो शैडो पड़ी हुई है, जो बादल पड़े हुए हैं, उनको छंटने में कितना ज़्यादा सहायता मिल सकती है। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS की इस नई वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने news यानी कि खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम ये जानेंगे कि जो मानसून के दौरान इस बार जो बारिश की स्थिति है वो कैसी रही है, अलग-अलग महीनों के आंकड़ों पर बात करेंगे। इसके बाद हम ये जानेंगे कि सितंबर में जो बारिश हुई है उससे किसको सहायता मिलने वाली है, क्या भविष्य का परिदृश्य रह सकता है और अंत में आगे की राह क्या हो सकती है, यानी कि भविष्य में हमें किस तरह की स्थितियां देखने को मिल सकती हैं। और एक सवाल पर भी बात होगी। सवाल जो होगा वो प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में उस सवाल का जवाब दे सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा विषय है मुख्य तौर पर सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से जुड़ा हुआ है। आप इसे मुख्यतः कृषि और अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी जैसे खंड से जोड़कर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये जानते हैं कि इस बार यानी कि साल 2023 में मानसून बारिश की क्या स्थिति रही है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो इस बार अगर आप मानसून में मानसून के दौरान जो बारिश हुई है उस बारिश से जुड़े आंकड़ों को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस बार बारिश बहुत ज़्यादा अनियमित रही है और बहुत ज़्यादा अस्थिर रही है। यानी कोई भी ये प्रेडिक्शन सही ढंग से नहीं लगा पाया कि इस महीने में बारिश होगी या फिर इस महीने में बारिश नहीं होगी। शुरुआत से बात करते हैं। सबसे पहले जून की जून की बात करते हैं, जहां से भारत में मानसून की शुरुआत होती है। तो इस बार भारत में मुख्यतः मानसून की जो शुरुआत हुई वो तकरीबन एक सप्ताह देरी से हुई और क्योंकि मानसून एक सप्ताह की देरी से था तो इसकी वजह से जो हमारा जून का महीना था उसमें बारिश में हमें तकरीबन दस दशमलव एक प्रतिशत की कमी देखने को मिली थी। यानी कि यहाँ पर बारिश में जो है वो कमी देखने को मिली थी।
तो ये तो जून महीने की बात हुई। इसके हम आगे बढ़ते हैं, जुलाई की बात करते हैं। जुलाई के दौरान हालांकि स्थिति थोड़ी बेहतर रही थी। जुलाई में हमें तकरीबन 12.6% ज़्यादा वर्षा देखने को मिली थी कंपेरेटिवली पिछले साल की तुलना में। तो जुलाई महीने में बारिश थोड़ी बेहतर रही थी, जिसकी वजह से जो खरीफ फसलों की बुआई है उसमें थोड़ी सी मदद मिली थी। तो यहाँ पर जुलाई महीने में किसानों, जुलाई का जो महीना था वो किसानों के लिए थोड़ा बेहतर रहा था। लेकिन जुलाई के बाद आता है अगस्त का महीना, और अगस्त के महीने में अपने आप में एक रिकॉर्ड बन गया था। अगस्त के महीने में इस बार मानसून के दौरान बहुत कम बारिश हुई थी, और बारिश इतनी ज़्यादा कम थी कि ये जो पूरी बारिश थी, जो अगस्त का महीना था साल 2023 का, वो 1901 के बाद अब तक का सबसे सूखा महीना था। अब तक 1901 के बाद अगस्त के महीने में सबसे कम बारिश हुई थी। और ऐसा कहा जाता है कि अगस्त के महीने में तकरीबन बारिश में 36.2% की कमी देखने को मिली थी। तो ये जो कमी है ये अपने आप में बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो जून के महीने में बात करें तो बारिश कम हुई थी, जुलाई के महीने में बारिश कंपेरेटिवली थोड़ी ज़्यादा हुई थी। इसके बाद जब अगस्त का महीना आता है तो बारिश और ज़्यादा कम हो जाती है, और क्योंकि बारिश कम होती है तो इसका प्रभाव हमारी फसलों पर पड़ता है, हमारे किसानों पर पड़ता है। तो यहाँ पर भी एक स्थिति देखने को मिली थी, और ज़्यादा स्थिति तब और गंभीर हो गई कि ये पूरी बारिश कम होना महत्वपूर्ण क्यों है, ये इम्पोर्टेंट क्यों है। तो इम्पोर्टेंट इस लिहाज से है क्योंकि जो जुलाई और अगस्त का महीना होता है, इन दोनों महीनों को भारत के मानसून में बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं, क्योंकि इन दोनों महीनों के दौरान ही सबसे ज़्यादा बारिश होती है और इन दोनों महीनों में ही बारिश का इस्तेमाल फसलों की बुआई के लिए किया जाता है। तो क्योंकि अगस्त में बारिश बहुत ज़्यादा कम हुई थी तो एक तरफ तो फसल खराब हो गई, खरीफ फसल पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। इसके अलावा जो तालाब थे, जो जलाशय थे, जो ग्राउंड वाटर था, उस पर भी हमें प्रभाव देखने को मिला था। तो ये तो इस पूरी बारिश का प्रभाव हुआ। अब यहाँ पर इसका परिणाम क्या रहा कि इसका रिजल्ट क्या रहा, जो हमने जिन महीनों की बात की, जैसे जून में कम बारिश हुई, जुलाई में थोड़ी ज़्यादा बारिश हुई, अगस्त में बहुत ही कम बारिश हुई, तो सितंबर में थोड़ी बेहतर बारिश हुई, इसका परिणाम क्या रहा? इसके परिणाम की बात करें तो इससे इस इसकी वजह से सबसे पहले तो बारिश, जो पानी था, जो पानी की उपलब्धता थी, अवेलेबिलिटी थी, वो कम हो गई। और किसान जो है मुख्य तौर पर जो सिंचाई विभाग है, जो इरिगेशन डिपार्टमेंट है, उसके द्वारा डैम से जो पानी छोड़ा जाता है, किसान उस पानी पर निर्भर हो गए, किसान भूजल पर निर्भर हो गए, ग्राउंड वाटर पर निर्भर हो गए। और इसी का परिणाम रहा कि इस बार हमारा जो ग्राउंड वाटर लेवल रहा वो बहुत ज़्यादा कम रहा। इसके अलावा अगर आप केंद्रीय जल आयोग यानी कि सेंट्रल वाटर कमीशन के आंकड़ों को देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि इस पूरी अवधि के दौरान भारत में 150 से ज़्यादा जलाशय ऐसे थे जहां पर हमें जल स्तर में गिरावट देखने को मिली थी, जहां का जो जल स्तर रहा था वो गिर कर एक सौ ग्यारह दशमलव बिलियन क्यूबिक मीटर पर पहुंच गया था। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कितनी कितना गंभीर परिणाम हमें देखने को मिल रहा है। एक तरफ बारिश नहीं हो रही है और जब बारिश नहीं हो रही तो किसान जो हैं वो अपनी सिंचाई संबंधी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए डैम पर निर्भर हैं, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भूजल पर निर्भर हैं, जलाशयों पर निर्भर हैं। तो इसकी वजह से हमारे जो वाटर रिसोर्स पहले से बने हुए हैं वो वाटर रिसोर्स भी प्रभावित हो रहे हैं। और अगर आप इन जलाशयों की तुलना पिछले साल से करें तो पिछले साल की तुलना में ये जो स्तर है 111.7 का, ये पिछले साल की तुलना में 25.9 प्रतिशत कम है। और अगर पिछले 10 सालों के औसत की बात करें तो पिछले 10 सालों के औसत से ये तकरीबन 13.8 प्रतिशत कम है। यानी कि इस बार हर तरफ से हम देख सकते हैं कि जो बारिश की कमी है वो भारत के किसानों को प्रभावित कर रही है। लेकिन अभी सितंबर का जो महीना शुरू हुआ था तो सितंबर के महीने में थोड़ी राहत ज़रूर देखने को मिली। सितंबर के महीने में जो बारिश रिकॉर्ड की गई वो कंपेरेटिवली मुख्य तौर पर 18.7 प्रतिशत उसमें सरप्लस देखने को मिला, अधिशेष देखने को मिला, यानी कि 18.7 प्रतिशत बारिश ज़्यादा हुई थी। तो जाहिर तौर पर इसकी वजह से किसानों को भी सहायता मिली, इसकी वजह से हमारे जो जलाशय थे वो भी भरे, हमारा जो ग्राउंड वाटर था वो भी रिचार्ज हुआ। तो इस तरह से कंपैरेटिवली सितंबर महीने की जो बारिश रही है वो किसानों के लिए थोड़ी बेहतर रही है। अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि किसानों की कितनी ज़्यादा मदद हुई है इसकी वजह से। तो सितंबर महीने में हमें जो बारिश देखने को मिली है, इस बारिश की वजह से मुख्य तौर पर तिलहन की जो फसलें हैं उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तिलहन की फसलें यानी कि सोयाबीन हो गया, मूंगफली हो गई, इन फसलों को थोड़ा बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। तो इन फसलों की जो आपूर्ति रहने वाली है आगे आने वाले समय में, क्योंकि इनकी जो कटाई होगी वो अक्टूबर के आसपास होगी, तो आगे आने वाले समय में जब इनकी कटाई होगी तो इनकी जो आपूर्ति है वो बेहतर रह सकती है, सप्लाई बेहतर होगी। तो सप्लाई बेहतर होगी तो कीमत भी कम रहने वाली है। और क्योंकि लगातार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सरकार की ओर से आयात भी किया जा रहा है तो इसका प्रभाव भी कीमतों पर पड़ेगा और किस जो हमारे आम कंज्यूमर्स हैं उन्हें तिलहन की फसलों के लिए कम पैसे चुकाने पड़ेंगे। और लगातार सरकार आयात भी कर रही है। अगर आप खाद्य तेल के आयात को देखेंगे, एडिबल ऑयल के इंपोर्ट को देखेंगे, तो मुख्य तौर पर हमारा जो इंपोर्ट रहा है वो अब तक के सबसे ऊंचे स्तर पर पहुंच गया है, जो कि तकरीबन 16.5 मिलियन टन के आसपास है। तो ये तो जो हमारी तिलहन की फसलें हैं उनकी बात हुई। इसके अलावा सब्जियों पर भी प्रभाव देखने को मिल सकता है। सब्जियों के जो दाम हैं वो भी कुछ हद तक कम हो सकते हैं। खासतौर पर जो जो सब, जिन सब्जियों की जो कटाई है वो अभी होने वाली है, क्योंकि अगर आप पिछले कुछ समय में देखेंगे तो सब्जियों का जो सीपीआई था, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स था, वो जुलाई के महीने में सैंतीस दशमलव चार प्रतिशत के आसपास था। अगस्त के महीने में छब्बीस दशमलव एक प्रतिशत के आसपास था, यानी कि कम हुआ था। और जानकारों का अनुमान है कि जब सितंबर के आंकड़े आएंगे तो सितंबर के आंकड़ों में ये जो सीपीआई है सब्जियों का, वेजिटेबल्स का, ये और ज़्यादा कम हो सकता है। तो ये तो फ़ायदा किसको होगा उसकी बात हुई।
अब हम आगे बढ़ते हैं और अंत में आगे की राह पर भी बात कर लेते हैं। सो सितंबर के दौरान जो बारिश हुई है वो बारिश जाहिर तौर पर भारतीय किसानों के लिए बहुत ज़्यादा सहायक बन के आई है, बहुत ज़्यादा मददगार बन के आई है। इससे फसलों में बेहतरी देखने को मिल सकती है। हालांकि आगे आने वाले समय में जो रबी की फसल है, जो कि सर्दी और वसंत के दौरान देखने को मिलेगी, इस मौसम की फसलों जैसे कि गेहूं, सरसों, चना, इसमें हमें प्रभाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि वहां पर एक तो बारिश कम होगी और दूसरा क्योंकि इन फसलों को मुख्य तौर पर दूसरे सोर्सेज उगाया जाता है, जैसे डैम का पानी हो गया, ग्राउंड वाटर हो गया। लेकिन ग्राउंड वाटर तो पहले से ही बहुत कम है और इस बार तो बारिश बहुत ज़्यादा कम हुई है, सितंबर महीने में ही बारिश ज़्यादा हुई है, तो सितंबर महीने में भी इतनी बारिश नहीं हुई कि जो ग्राउंड वाटर लेवल बहुत कम हो गया था उसको भरा जा सके। तो सितंबर महीने में भी ये लेवल बहुत ज़्यादा कम है। तो यहाँ पर एक तरह से हमें रबी की फसल में कुछ चुनौतियां देखने को मिल सकती हैं, तो वहां पर सप्लाई कुछ कम होगी और आगे चलकर हमें अगले साल मार्च 2024 के आसपास इन फसलों में थोड़ी, इन फसलों की कीमतों में थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। तो मानसून वर्षा के दौरान इस बार जो जलाशय हैं वो भरने के लिए पर्याप्त नहीं रही है मानसून की जो बारिश थी। इसके अलावा अल नीनो की संभावना भी जाहिर की जा रही है। अमेरिका के इंस्टीट्यूट ने बताया है कि इस बार अल नीनो की जो संभावना है वो 70% से ज़्यादा है। अ, 2023 के अंत में और 2024 के शुरुआत में हमें ये देखने को मिल सकता है। तो अगर इस बार अल नीनो जैसी स्थिति बनती है तो इसकी वजह से बारिश कम होगी, बारिश पर प्रभाव पड़ेगा और जब बारिश कम होगी तो जाहिर तौर पर इसकी वजह से जो, अ, रे, रेन, रेन वाटर हार्वेस्टिंग है उस पर प्रभाव पड़ेगा। जहां पर, अ, बारिश के पानी का इस्तेमाल करते हुए सिंचाई की जाती है उस पर हमें गंभीर प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो इस स्थिति से निपटने के लिए सरकार सरकार को पहले से प्लान करने की ज़रूरत है, ताकि जब इस तरह की कोई गंभीर स्थिति हमारे सामने पैदा हो तो उस स्थिति से बेहतर ढंग से कोऑर्डिनेटेड तरीके से, समन्वित तरीके से निपटा जा सके। तो ये सरकार की जिम्मेदारी है कि इन तमाम कारकों पर ध्यान दिया जाए। अब अंत में हम एक सवाल पर भी बात कर लेते हैं। सवाल जो है वो प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। आज का हमारा सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी, जो कि सर्दी और बसंत में आती है, कि फसल नहीं है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गेहूं, ऑप्शन बी सरसों, ऑप्शन सी चना या ऑप्शन डी मूंगफली। तो आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में जिन बिंदुओं पर बात की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे जुड़ा कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इसके अलावा आपके लिए एक बड़ी सूचना ये है कि संस्थान की ओर से हमारे यूट्यूब चैनल पर सुबह लाइव न्यूज़पेपर का एक प्रोग्राम शुरू किया गया है, जहां पर द हिंदू अखबार की तमाम खबरों का विश्लेषण किया जाएगा, उन पर डिस्कशन किया जाएगा। इसके अलावा इस प्रोग्राम को आपकी मेंस और प्रीलिम्स दोनों की तैयारी के लिहाज से तैयार किया गया है। तो सुबह 9 बजे लाइव इस प्रोग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके अलावा यदि इस वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो ये आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी और टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा। तो ग्रुप से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।